Hello my dear students and welcome to IFAS, this is Mahesh. तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो महाराष्ट्र SET 2022 जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए आप लोगों का टाइम टेबल क्या होना चाहिए। हम ये टाइम टेबल स्पेशली आप लोगों के लिए तैयार कर रहे हैं ताकि जो भी बंदा या फिर जो भी स्टूडेंट इस एग्ज़ाम को देना चाहता है वो अगर ये टाइम टेबल फॉलो करता है तो ज़रूर उस स्टूडेंट का ये जो एग्ज़ाम है वो ज़रूर क्वालिफाई हो जाएगा। सो, ये जो एग्ज़ाम है अभी तो उसकी कोई डेट नहीं आई है, लेकिन हम ये मान के चल रहे हैं कि ये जो एग्ज़ाम होगा वो जुलाई अगस्त के बीच में होगा, ठीक है। तो हमारे पास अभी चार महीने हैं, तो हम ये इस चार महीने को आपको कैसे यूटिलाइज करना है या फिर what should be your time table for this four months so that you can easily qualify this Maharashtra SET 2022 exam. तो let's see that, ठीक है। तो वो टाइम टेबल बताने से पहले मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ कि हम लोग ना ये टाइम टेबल सिलेबस के अकॉर्डिंग देखते हैं या फिर पेपर को एनालाइज करके देखते हैं कि किस पेपर से कितने क्वेश्चंस आज तक पूछे गए हैं अलग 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 सब्जेक्ट से फॉर महाराष्ट्र SET Exam, ठीक है। तो आइए देखते हैं। तो ये जो हमारे पास कुछ एनालिसिस हैं, हमारे I F S online dot com के वेबसाइट के ऊपर जाओगे तो वहाँ पर आपको ये पूरा एनालिसिस मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इस एग्ज़ाम की बात करें तो generally on an average questions कितने पूछे जाते हैं अगर हम महाराष्ट्र SET की बात करें तो। अगर मैं बात करूँ रियल एनालिसिस सब्जेक्ट की तो यहाँ पर 14 टू 16 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं सिर्फ रियल एनालिसिस से महाराष्ट्र SET Exam में। वही कॉम्प्लेक्स एनालिसिस की बात करें तो 10 से 12 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। लीनियर अलजेब्रा की बात करें तो 9 तो 11 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एलपीपी की बात करें तो 6 to 9 questions, then abstract algebra 12 से 15 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। न्यूमेरिकल एनालिसिस तीन, तीन से 5 क्वेश्चन, सीओवी 4 से 6, फंक्शनल एनालिसिस 3 से 4, टोपोलॉजी दो, दो से 3, डिस्क्रीट मैथ्स 3 से 5, ओडीपीडी 7 से 10 एंड सो ऑन। यह हमारे पास कई सारे सब्जेक्ट्स हैं। तो ये है on an average number of questions asked in Maharashtra SET exam. तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको साफ-साफ दिखाई देगा कि real analysis, complex analysis, linear algebra, abstract algebra and यहाँ पर नीचे ओडीपीडी, इन सब्जेक्ट्स को बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस इन टॉपिक्स के ऊपर पूछे जाते हैं। बाकी सब्जेक्ट्स के ऊपर भी क्वेश्चंस है, वैसे अगर देखा जाए एलपीपी के ऊपर 6 से 9 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, फिर न्यूमेरिकल एनालिसिस 3 से 5 क्वेश्चंस, सीओवी 4 से 6 क्वेश्चंस। तो हर एक जो बाकी टॉपिक है उनके ऊपर तीन चार, तीन चार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इनको देखकर हम एक टाइम टेबल बना लेते हैं कि कितना सब्जेक्ट को, कौन से सब्जेक्ट को हमें कितना टाइम देना है, ठीक है। चलिए देखते हैं।
अब देखो, जैसे कि मान लो तो आपको मैं बता रहा हूँ कि रियल एनालिसिस के लिए आपको सबसे ज़्यादा टाइम देना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं करना है कि एक बार आपका रियल एनालिसिस का स्टडी करके हो गया तो बाद में उसे देखना ही नहीं है। हमें क्या करना है, मान लेते हैं हमारे पास चार महीने हैं तो हमारे पास टोटल मिलाकर है 120 डेज, ठीक है। तो इन 120 डेज का थोड़ा डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। तो आपको क्या करना है, इन 120 डेज को आपको थोड़ा सा क्लासीफाई करना है। पहला हम सेक्शन रखते थे रियल एनालिसिस को, जो कि वहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो हम मान लेते हैं कि इन 120 डेज में से 25 डेज हमने रियल एनालिसिस को दे दिए, ठीक है। फिर हमारे पास आता है जैसे कि कॉम्प्लेक्स एनालिसिस, वहाँ से भी 12 से 14 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो वहाँ पर हम मान लेते हैं कि कॉम्प्लेक्स एनालिसिस को हम लोगों दे देते हैं 20 दिन। तो लीनियर अलजेब्रा कॉम्प्लेक्स एनालिसिस को मिलाकर हमारे पास हो गए 45 डेज। अब लीनियर अलजेब्रा की बात करें तो 9 से 10 क्वेश्चंस यहाँ पर भी पूछे जाते हैं, तो उसको हम देते हैं 15 दिन, ठीक है। तो हमारे पास अब हो गए 60 दिन। अब बात कर लेते हैं बाकी सब्जेक्ट्स। तो हमारा लीनियर अलजेब्रा हो गया, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस हो गया, रियल एनालिसिस हो गया। अब हम बात कर लेते हैं एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा की। तो यहाँ पर भी 10 से 12 क्वेश्चन है, तो हम इसको भी ज़रा 15 दिन दे देते हैं, ठीक है। तो हमारे पास अब हो गए 75 दिन, बाकी बचे हुए सब्जेक्ट्स। अब अब ओडी पीडी ये जो सब्जेक्ट्स है उनसे भी हमारे पास 8 से 9 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो उनको हम मान लेते हैं कि उनको भी हम 10-12 दिन दे देते हैं। तो अब मेरे पास 75 से 10-12 दिन मान लेते हैं कि पचासी या फिर सत्तासी, एटी सेवन डेज हमारे पास हो गए। अब ये हमारे पास इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, तो इनके लिए हम मान लेते हैं कि 85 डेज में आपको ये सिलेबस कवर करना है। अब बाकी बचे हैं हमारे पास 35 डेज, तो आपको उनमें जो छोटे-छोटे सब्जेक्ट्स है जैसे कि इंटीग्रल इक्वेशन आपको करना चाहिए। क्यों करना चाहिए ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर आप CSIR NET की बात करोगे तो वहाँ पर भी इंटीग्रल इक्वेशन सीओवी पूछा जाता है। तो आपको क्या करना है, इंटीग्रल इक्वेशन सीओवी ज़रूर करके जाना है। वहाँ से भी आपको तीन चार तीन चार क्वेश्चंस मिलेंगे, उनको आपको ज़्यादा टाइम नहीं देना है, बस एक बार क्वेश्चन पेपर देखो, वहाँ से देखो कि कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो और कौन से कौन से टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। जैसे कि अगर इंटीग्रल इक्वेशन की बात करें कि जैसे कि रिजॉल्वेंट कर्नल पूछा जाता है, तो ऐसे कौन सा टॉपिक है जहाँ से क्वेश्चंस पूछा जाता है, तो उन टॉपिक्स को हम बस देखेंगे। तो इंटीग्रल इक्वेशन सीओवी इनको दो तीन दो तीन दिन में आप खत्म कर सकते हो। तो मान लेते हैं कि हमारे पास ये जो अब हमने क्या क्या कवर किया है, real analysis, linear algebra, complex analysis, abstract algebra, ODPD, integral equation, COV, इतना हमने कवर कर दिया। और ये सारा सिलेबस कहाँ पर है, CSIR NET में भी पूछा जाता है। अब बाकी सब्जेक्ट, अब मैं ये तो नहीं कहूँगा कि आपको SET क्वालिफाई करने के लिए सारे के सारे सब्जेक्ट्स पढ़ने की ज़रूरत है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
आपको बस सिलेक्टेड सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं और फिर उन्हीं को अच्छा करके हमें एग्जाम में जाना है, ठीक है। क्योंकि अगर C S I, Maharashtra SET की बात करोगे तो कट ऑफ लगभग डेढ़ सौ के आसपास रहता है, अगर मैं जनरल कैटेगरी की बात करूँ तो। तो उतना कट ऑफ लाने के लिए सारे सब्जेक्ट्स पढ़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन जो भी पढ़ रहे हो, इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स जो भी पढ़ रहे हो वो आपको अच्छे तरीके से आना चाहिए, है कि नहीं। और क्वेश्चंस की लेवल भी कम हो जाती है as compare to CSIR NET. तो ये एग्जाम क्वालिफाई करना कोई बड़ी बात नहीं है। तो मान लेते हैं कि इतना क्लासिफिकेशन हमारे पास हो गया, मान लेते हैं कि 95 डेज हो गया, अब बचे हैं हमारे पास 25 डेज। तो आपको क्या करना है, और पाँच दिन आपको बस एक आध सब्जेक्ट और चूज करो, जैसे कि मान लेते हैं न्यूमेरिकल एनालिसिस, न्यूमेरिकल एनालिसिस से कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो वो भी उन टॉपिक्स को देखकर कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाता है उनको भी देख लो। मान लेते हैं कि ये सारे सब्जेक्ट्स को आपको टाइम देकर हो गए हमारे पास सौ दिन, तो सौ दिन हमारे पास हो गए, अब बचे हैं बीस दिन। तो आपको उन बीस दिनों में अच्छे से जो कुछ भी पढ़ा है उसको रिवाइज करते रहना है। और ऐसा नहीं कि जब हमारा रियल एनालिसिस मान लेते हैं पहले पच्चीस दिन में ख़त्म हो गया तो उस रियल एनालिसिस को आपको छोड़ देना है। हफ्ते में कम से कम एक बार आपको उसको रिवाइज करना है, ठीक है। या फिर लीनियर अलजेब्रा खत्म हो गया तो फिर से एक बार हर हफ्ते में एक ना एक दिन आपको उसका रिवीजन करते ही रहना है, और लास्ट के जो बीस दिन होंगे वो आपको अच्छे से रिवीजन के लिए रखने हैं। ये तो होगा पेपर टू की बात। पेपर वन को भी आपको इग्नोर नहीं करना है, पेपर टू को भी आपको अच्छे तरीके से आना चाहिए। तो पेपर, पेपर वन के लिए आपको क्या करना है कि हर दिन, हर दिन थोड़ा बहुत टाइम निकालो। मैं नहीं कहता कि इसको घंटों दे दो, तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ से हर दिन, अगर आप आज शुरू करते हो और आज से आप हर दिन बीस पच्चीस मिनट भी देते हो उस टॉपिक को, पेपर वन को, तो आराम से आप उस पेपर में से अच्छे मार्क ला सकते हो, ठीक है। तो इस प्रकार अगर आप टाइम टेबल फॉलो करोगे, अब मान लेते हैं कि कुछ दिन आपको पाँच दस दिन ऐसे चले जाते हैं, मान लेते हैं कि कहाँ घूमने गए, ये मस्ती वगैरह की, तो पाँच दिन चले छोड़ दिए, तो इतने भी जो दिन है ये सफिशिएंट डेज है हमारे पास टू क्वालिफाई दिस एग्जाम और टू प्रिपेयर, ठीक है। तो आप बस स्ट्रैटेजी बनाइए अपनी, अपना टाइम टेबल फॉलो करिए और इस एग्जाम को आप आराम से क्वालिफाई कर सकते हो, ठीक है। तो यही बताना था। आप इस प्रकार का अगर टाइम टेबल फॉलो करिए, ज़रा पेपर का एनालिसिस करिए कि किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जैसे मैंने अभी बताया ही आपको कि किस टॉपिक को आपको कितना वेटेज देना है, कितना टाइम देना है, ठीक है। तो इस इस प्रकार का टाइम टेबल फॉलो करिए, आपका ज़रूर एग्जाम क्वालिफाई हो जाएगा। तो यही बताना था आज के इस टॉपिक में। सो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में कुछ अलग, नेक्स्ट वीडियो में कुछ अलग टॉपिक लेकर। तो तब तक के लिए सबको thank you and happy learning.